आज के इस वीडियो में हम Differential equation के कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है x d x plus y d y upon में x d y minus y d x is equals to whole under root a square minus x square minus y square by x square plus y square. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सब्सटीट्यूशन करेंगे x और y की जगह पर आर कॉस थीटा और r sine theta value put करेंगे, सो that कि जो ये डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर है उसकी जगह पर आर स्क्वायर लिख सकें। एक्स की वैल्यू का स्क्वायर करेंगे, so this will be r square cos square theta plus y की वैल्यू का स्क्वायर करेंगे, so r square sine square theta. R square common लोगे तो ये cos square theta plus sine square theta क्या हो जाएगा, वन, तो आर स्क्वायर वैल्यू आ गई, इसलिए यहाँ पे सब्सटीट्यूशन होगा। ओके, देन उसके बाद जब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स का d x is equals to इसमें यू वी लगा देंगे, एक बार आर एज इट इज़ रहेगा, कॉस का करोगे तो माइनस साइन थीटा और डी थीटा, और then r, sorry cos theta को एज इट इज़ रखेंगे, आर का करेंगे तो it will be d r. Same इसी तरीके से डी वाई हो जाएगा, वाई का आर को एज इट इज़ रखा, साइन का कॉस थीटा डी थीटा क्योंकि थीटा का फिर से करेंगे, और फिर साइन थीटा को एज इट इज़ रखा, आर का करेंगे so it will be d r. अब हम क्या कर रहे हैं कि जो आर एच एस साइड है, लेफ्ट हैंड साइड है ये वाला पोर्शन, इसकी वैल्यू रख देंगे एक्स की जगह पर डी एक्स डी वाई, इन सब की जगह पे जब इनकी वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करेंगे, यहाँ से एक्स वाई की ये वैल्यू हो जाएगी, डी एक्स और डी वाई की ये वाली वैल्यू हो जाएगी, तो ये आ जाएगा, ये देख सकते हैं एक्स, ये हो गया d x y d y x d y minus y d x. उसके बाद एक सेकेंड, हमने क्या किया, क्योंकि ये डी आर और डी थीटा है ना, तो हमने इनको अलग-अलग कर लिया। डी आर की फॉर्म ये रहा डी आर और ये रहा डी थीटा, कॉमन ले लिया और बाकी की जो टर्म्स हैं उनको अंदर रख दिया। सेम डिनोमिनेटर में भी डी आर रखा एज इट इज़, बाकी की सारी टर्म्स को अंदर कॉमन ले लिया और डी थीटा ये हो गया। जैसे कि आप देख सकते हो ये टर्म और ये टर्म आपस में यहाँ पर कैंसिल हो रही है और यहाँ पर ये दोनों टर्म्स आपस में कैंसिल हो रही है, सेम ही टर्म है पॉजिटिव नेगेटिव की, तो ये और ये कट गई और ये और ये, तो यहाँ पर आ गया ज़ीरो, ये टर्म चली गई यहाँ से और ये वाली टर्म यहाँ से चली गई। सेम यहाँ पर जब आप आर जो है कॉमन लोगे तो अंदर cos square theta plus sine square theta one हो गया और सेम यहाँ पर आर स्क्वायर कॉमन आएगा और cos square theta plus sine square theta one हो गया। देन इस स्टेप के बाद हम आ जाएंगे सीधा यहाँ पर, क्योंकि ये दोनों टर्म्स वैनिश हो चुकी हैं। So this will be r d r by r square d theta, एक आर कैंसिल हो जाएगा तो one by r d r by d theta. अब ये आ गया आपका लेफ्ट हैंड साइड पर जो हमने सॉल्व किया था, ये वाला इधर आ गया। और अब राइट हैंड साइड पे क्या बचेगा, आप इस नेगेटिव को कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, और इसमें आप फिर से आर स्क्वायर की वैल्यू रख सकते हो, नीचे भी आर स्क्वायर हो जाएगा, बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़। तो ये आ गया। उसके बाद क्योंकि आर स्क्वायर है तो हम इस अंडर रूट से निकालेंगे तो सिर्फ आर बचेगा। फिर हमने वेरिएबल्स को सेपरेट कर दिया, आर वाला जो आर का जो वेरिएबल है उसको एक तरफ रखा और डी थीटा वाला टर्म एक कर देंगे। तो इसको सॉल्व करने के बाद यहाँ पर वेरिएबल्स को सेपरेट कर दिया, इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेशन के बाद ये क्या हो जाएगा, sine inverse R by A, क्योंकि यहाँ पर जो कांस्टेंट है वो ए है। अगर वन होता तो सिंपली हम वन लिख देते थे आर बाई वन, अब बट यहाँ पर क्योंकि ए है तो ये हो जाएगा sine inverse x by A वाला फॉर्मूला लग गया, this will be theta plus c. Sine inverse को लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट करेंगे तो ये साइन हो जाएगा और यहाँ पर हम साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा देंगे, sine A cos B plus cos A sine B. और यहाँ पर फिर हमने नेक्स्ट स्टेप में क्या किया है, आर से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो इधर आर लग जाएगा और इस वाली टर्म में आर लग जाएगा और ये हो जाएगा आर स्क्वायर। ओके, देन उसके बाद ये जो ए है इसको हम लेफ्ट हैंड साइड पे जब शिफ्ट करेंगे तो ए हो जाएगा। आर से मल्टीप्लाई करने का रीज़न ये है सो दैट जो हमने सब्सटीट्यूशन किया है हम फिर से उसी वेरिएबल में इसको वापस से पुट कर देंगे। जैसे कि आर साइन थीटा लिया था ना वाई को, तो यहाँ पर आर रहेगा तभी तो हम इसको वापस से वाई लिख सकते हैं। और उसी तरीके से यहाँ पर भी आर कॉस थीटा को एक्स लिया था तो वापस से उसी वाले वेरिएबल में शिफ्ट कर दिया और आर स्क्वायर को वापस से हम लिख देंगे x square plus y square. तो ये इसका रिक्वायर्ड सोल्यूशन हो गया। अब आ जाते हैं सेकेंड क्वेश्चन पे। So x d x plus y d y plus x d y minus y d x upon में x square plus y square is equals to zero. तो अगर हम मान लो ये जो टर्म है इसकी जगह पर हम ये लिखते हैं differentiate of tan inverse tan inverse y by x, तो ये क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स का क्या होता है डिफ्रेंशिएशन, वन अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है। If it is tan inverse x होता तो क्या होता है इसका डिफ्रेंशिएशन, वन अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब क्योंकि एक्स की जगह पर यहाँ पर वाई बाई एक्स है तो वाई बाई एक्स का होल स्क्वायर आ जाएगा और इसका आप फिर से डिफ्रेंशिएट करोगे तो डिफ्रेंशिएट करने पे ये क्या होगा, x d y minus y sorry x d y minus y d x upon में x square, u by v लग जाएगा ना, वाई बाई एक्स में क्या लग जाएगा you by we, तो वी का होल स्क्वायर यहाँ पर होता है। एक बार एक टर्म आपके पास एज इट इज़ रहेगी, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन माइनस एक सेकेंड टर्म फिर एज इट इज़ और फिर पहले वाले का डिफ्रेंशिएशन, ये हो जाएगा। ओके, देन इस एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर और इस वाले एक्स स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा। तो ये जो डिफ्रेंशिएट है tan inverse y by x का, ये हमें ये मिल सकता है और ये जो टर्म हमें मिल रही है सॉल्व करने के बाद वो एग्जैक्टली यही वाली है। तो इसकी जगह पर, इस वाली टर्म की जगह पर हम ये लिख सकते हैं, तो x d x plus y d y plus में differentiate of this is equals to zero. ज़्यादातर इसका सब्सटीट्यूशन यही होता है, हम इसकी जगह पर ये लिखते हैं, क्योंकि जब हम फिर अब इंटीग्रेट करेंगे इसको तो डायरेक्टली इसका तो हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बाई टू, इसका वाई स्क्वायर बाई टू, और यहाँ से जब इंटीग्रेशन जो है ये आपस में कैंसिल हो जाएगा, सिंपली हमें मिल जाएगा tan inverse y by x plus में integration constant c is equals to zero. ये इसका रिक्वायर्ड आंसर है। आप चाहो तो यहाँ पर ये जो टू है यहाँ से आप हटाकर यहाँ यहाँ दोनों जगह से हटाकर यहाँ पर टू लगा सकते हो और कांस्टेंट में टू लगा सकते हो, तो एक नया कांस्टेंट आप लिख सकते हो सी वन। ठीक है, ये इसका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। सो, इसमें है x plus y minus a upon में x plus y minus b whole d y by d x is equals to this. अब क्योंकि x plus y, x plus y काफ़ी जगह पर है तो हमने उसको जो है एक वेरिएबल z जो है वो लेट कर लिया। आप चाहो तो you let कर सकते हो। अब क्योंकि हमने इसको z लेट किया है दैट मीन्स कि इसका भी सब्सटीट्यूशन हमें यहाँ से ये d y by d x को हटाना होगा। तो आप डिफ्रेंशिएट कर दो उसको x के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पर तो वन आ जाएगा और ये हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएट करने का जैसे कि मतलब ये है कि ये हो जाएगा डी एक्स प्लस में d y is equals to d z, और हम डिवाइड कर देंगे डी एक्स से, तो ये क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पे आ जाएगा d y by d x is equals to d z by d x. Okay, तो इसके बाद हमें वैल्यू निकालनी थी किसकी, d y by d x की, तो इस वन को इधर शिफ्ट करके ये आ गया। अब वैल्यू पुट कर दो, एक्स प्लस वाई की जगह पे तो सिंपल आ गया z, z minus a upon में z माइनस बी, और इसकी जगह पर ये वाली वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी d z, d z by d x minus one, और यहाँ पर आ गया d, z plus a z plus b. अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इस वाली टर्म को तो पहले हमने इधर शिफ्ट कर दिया, z माइनस बी ऊपर चला जाएगा, z z माइनस ए जो है वो नीचे आ जाएगा, और देन इस माइनस वन को इधर शिफ्ट करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस वन, और इस साइड बस रह गया d z by d x. यहाँ पर इसका एलसीएम लेंगे, ये जो ऊपर वाला ब्रैकेट है इसको हम ओपन कर देंगे और देखेंगे जो, जो भी टर्म्स कैंसिल हो रही है उनको हटा देंगे। जैसे कि यहाँ पे दो टर्म्स, टोटल चार टर्म्स जो हैं वो कैंसिल हो गई हैं आपस में। बचा क्या, ये जी स्क्वायर इधर से, ये वाला टर्म, ये और ये और ये, क्योंकि ये ट्वाइस टाइम आ रहे हैं तो इसको टू ब्रैकेट में z square minus a b और ये डिनोमिनेटर एज इट इज़।
अब हम वेरिएबल्स को सेपरेट कर देंगे क्योंकि ये जो फॉर्म इधर पूरी बन रही है सारी z के फॉर्म में बन रही है, तो इसको इधर भेज दिया तो ये आ गया। और इसका अब इंटीग्रेशन कर देंगे। इंटीग्रेशन से पहले अगर आप इसको इन दोनों ब्रैकेट्स को ओपन कर देते हो तो हम अलग-अलग करके लिखना चाहते हैं। एक्चुअली देखो इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो z square and this will be minus a b, so that कि अब जब आप डिनोमिनेटर को अलग-अलग करोगे तो यहाँ पर वन आ जाए, ठीक है। तो ऊपर वाला ब्रैकेट को ओपन किया एंड then denominators को अलग-अलग कर दिया, सो that यहाँ पर आ गया वन और ये इस तरीके से आ जाएगा। अब इसका जो डिफ्रेंशिएशन है हमें जस्ट, अ, ऊपर मिल रहा है तो हम लॉग लगा सकते हैं और ये तो वही हो जाएगा सिंपल टू एक्स और two x plus integration constant. तो इसका हमने किया तो क्योंकि z के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है तो z यहाँ पर जो b माइनस है इसको हम बाहर कर लेंगे क्योंकि कांस्टेंट है और इस पे आ जाएगा log, so log z square minus p a, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होता है टू z माइनस इसका तो ज़ीरो ही हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट है, पर यहाँ पर ऊपर z तो है बट टू नहीं है कांस्टेंट, तो ये हमने नीचे इधर डिवाइड कर दिया। ओके, देन ये हो जाएगा टू एक्स प्लस सी, ये वाला टर्म जो है, ये वाली जो टर्म है वो ये यहाँ पर एज इट इज़, और इसको हम शिफ्ट कर देंगे, इस z को शिफ्ट कर देंगे इस साइड। अब तो ये क्या हो जाएगा z माइनस z हो जाएगा और इसका सब्सटीट्यूशन हमने क्या किया था x प्लस वाई, तो ये क्या हो जाएगा माइनस एक्स और माइनस वाई। देन ये जो है एज इट इज़, इसको आप सॉल्व कर लो पहले, two x minus x will be x positive का माइनस वाई प्लस सी, इस टू को इधर शिफ्ट करेंगे तो इधर आ गया whole bracket multiply by two, और ये वाली जो टर्म थी, ये वाली जो टर्म थी वो एज इट इज़ यहाँ पर आ जाएगी और ये हो जाएगा इसका final answer. So I hope तीनों क्वेश्चन क्लियर हैं, बट इन केस कोई भी डाउट होता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, वीडियो टाइमिंग मेंशन कर दीजिएगा जिस भी स्टेप पे प्रॉब्लम हो। And thank you.